बात Abdullah पर एक्शन तो झांकी, vijma yadav पर तलवार बाकी। ये सवाल समाजवादी पार्टी के सामने चुनौती बनकर के खड़ा है, क्योंकि अभी Abdullah Azam की विधायकी गई, कुछ दिन हुए ही नहीं है अभी विधायकी गए हुए कि अब प्रयागराज की एमपी एमएलए कोर्ट तेईस फरवरी को सपा विधायक vijma yadav पर बाईस साल पुराने एक मुकदमे में फैसला सुनाने वाला है। अगर कोर्ट ने दो साल या उससे ज्यादा की सजा सुना दी तो vijma yadav के साथ साथ सपा की मुश्किलें बढ़ जाएंगी। ये रिपोर्ट देखिए और समझिए कैसे बाईस साल पुराने एक मामले ने सपा की टेंशन बढ़ा दी है।
सपा के लिए खतरे की घंटी, क्या चली जाएगी vijma yadav की सदस्यता? सपा के MY समीकरण पर वार, पुराने केस से हाहाकार। क्या समाजवादी पार्टी के एक और विधायक की सदस्यता रद्द हो जाएगी? क्या समाजवादी पार्टी के विधायकों की संख्या घटकर एक सौ आठ रह जाएगी? क्योंकि अभी Abdullah Azam की विधायकी खत्म होने के बाद खत्म भी नहीं हुई थी कि अब समाजवादी पार्टी की प्रयागराज से विधायक vijma yadav पर बाईस साल पुराने एक मामले में खतरे की घंटी बजती नजर आ रही है, क्योंकि तेईस फरवरी को Prayagraj M P M L A court Vijma Yadav से जुड़े मामले में फैसला सुनाने वाली है। अगर कोर्ट ने vijma yadav को दो साल या उससे ज्यादा की सजा सुनाई तो सपा का एक और विकेट गिर जाएगा।
vijma yadav के खिलाफ इक्कीस साल पहले एक आपराधिक मुकदमा दर्ज हुआ था। उन पर आरोप है कि हत्या से जुड़े एक मामले में उन्होंने शव को सड़क पर रखकर हंगामा किया था। इसके साथ साथ जब पुलिस टीम उन्हें रोकने गई थी तो पुलिस टीम पर पथराव और फायरिंग की गई थी, जानलेवा हमला किया गया था, जिसमें कई पुलिस वालों को चोटें आई थीं। इस मामले में vijma yadav समेत कई लोगों को आरोपी बनाया था और इस मुकदमे की सुनवाई प्रयागराज की special M P M L A court में चल रही थी। सुनवाई अब पूरी हो चुकी है और अदालत ने फैसला सुनाने के लिए तेईस फरवरी का तारीख तय की है। अगर इस मामले में vijma yadav दोषी करार दी जाती हैं और उन्हें दो साल या उससे की ज्यादा की सजा होती है तो उनकी विधानसभा की सदस्यता रद्द हो जाएगी।
आपको बता दें कि जिस मामले में सपा विधायक vijma yadav की मुश्किल बढ़ी हुई है वो सितंबर दो हज़ार का है। इसमें सात साल के बच्चे की सड़क दुर्घटना में मौत के बाद जमकर हंगामा हुआ था। विजमा देवी पर आरोप है कि बाईस साल पहले उन्होंने ही लोगों को सड़क जाम करने और हिंसा करने के लिए भड़काया था, जिसके बाद काफी हंगामा हुआ था। इस भीड़ में कई लोग असलहों से लैस थे। इन लोगों ने मौके पर पहुंचे थाना प्रभारी सराय इनायत कृपा शंकर दीक्षित और पुलिस की टीम पर ईंट और हथियारों से हमला किया, जिससे कई पुलिसकर्मियों को चोट आई थी। क्योंकि तेईस फरवरी को Prayagraj M P M L A court Vijma Yadav से जुड़े मामले में फैसला सुनाने वाला है। अगर कोर्ट ने vijma yadav को सजा सुनाई तो ये सपा के लिए तीसरा बड़ा झटका होगा, क्योंकि इससे पहले सपा नेता Azam खान की हेट स्पीच में और Abdullah Azam की पंद्रह साल पुराने एक मामले में विधायकी जा चुकी है। लेकिन जिस तरह से सपा के विधायकों की पुरानी कुंडली खुल रही है, उससे राजनीति भी गर्म हो गई है। सपा का आरोप है कि जानबूझकर सिर्फ उन्हीं के विधायकों को टारगेट किया जा रहा है, जबकि भाजपा ये कहते हुए पलटवार कर रही है कि कानून अपना काम कर रहा है, इसे राजनीतिक रंग न दिया जाए। ऐसे में सबकी निगाहें तेईस फरवरी की तारीख पर टिकी हुई है, क्योंकि अगर सपा विधायक vijma yadav को सजा हुई तो बजट सत्र के बीच हंगामा और ज्यादा बढ़ जाएगा। Bureau report, A B P Ganga.
A B P Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।